नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anshu Kumar Singh और आप देख रहे हैं Anshu Creative. हमारे और आपके चैनल पे हम दोनों का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने के लिए आए हैं Dampness के बारे में, सीलन के बारे में, जो कि हर तीसरे चौथे घर का प्रॉब्लम है। मैं इससे पहले भी एक वीडियो लेकर के आया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें, जिसमें कि मैंने आपको बताया है कि घर बनाने के टाइम पे अगर आप ध्यान रखते हैं उन बातों को तो आपके घर में कभी भी सीलन नहीं आएगी। तो इसलिए दोस्तों उस वीडियो को ज़रूर देखें दोस्तों। और आज की वीडियो होने वाली है, अगर आप अपना घर बना चुके हैं और आपकी दीवार पुरानी हो चुकी है और उसमें सीलन आने लग गया है, प्लस या फिर आपने नया नया ही घर बनाया है लेकिन उसमें सीलन आ रहा है, तो दोस्तों इसका इलाज कैसे किया जाए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आजकल हर दूसरे तीसरे घर का ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि सीलन को कैसे दूर किया जाए घर से, क्योंकि दोस्तों सीलन जो है एक ऐसी बीमारी है, एक बार हो जाए तो पीछा नहीं छोड़ती है। इसमें बहुत सारे लोग बहुत सारा दिमाग लगाते हैं। मैंने इससे पहले भी बताया था, प्लास्टर करवाएंगे झड़वा के या फिर टाइल लगवाएंगे, इसमें फिर उल्टा नुकसान ही हो जाता है। लेकिन दोस्तों इसका प्रॉपर इलाज क्या है? इसका प्रॉपर इलाज दोस्तों वैसे कहूँ मैं सीधी भाषा में, अगर आपने घर बनाने टाइम पे नहीं रखा है ध्यान तो कुछ नहीं है। लेकिन आजकल फिर भी इसके कुछ केमिकली उपाय आ गए हैं, जो कि आप केमिकली तौर पे अगर आप काम करते हो तो आपके घर में सीलन कभी नहीं आएगा। एटलीस्ट कंपनी इसकी गारंटी लेती है, मतलब वारंटी लेती है 5 साल तक की, कि हम अगर आप हमारा केमिकल यूज़ करते हैं तो आपके घर में सीलन जो है 5 साल तक नहीं आएगा। प्लस मैंने इसको प्रैक्टिकली साइट पे भी देखा है, एब्जॉर्ब किया है कुछ टाइम तक, जो कि हमने लगाने के बाद एब्जॉर्ब किया है, जिसमें कि पता लगा कि सीलन जल्दी नहीं आती है। तो दोस्तों मैं आज आपको केमिकल भी बताऊंगा और यूज़ करना भी बहुत आसान है। अगर आप एक बार इसको यूज़ करते हो तो आप यूज़ करके देख सकते हो, और सस्ता भी है दोस्तों, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसका 5 लीटर का डब्बा 1400 रुपये तक का आता है और बहुत ज़्यादा हो जाता है 5 लीटर का डब्बा। प्लस इसमें कुछ पानी नहीं मिलाना, कुछ नहीं मिलाना, और आप इसको बहुत आराम से यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको केमिकल प्लस यूज़ सब कुछ बताता हूँ। चलिए दोस्तों आपको मैं कॉपी पेन के ऊपर लेकर आता हूँ, वहाँ पे आपको समझाना मुझे ज़्यादा आसान हो जाएगा। लेकिन अगर आप कॉपी पेन पे इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देख लेते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैं सीलन से जुड़ी हुई बहुत सारी बातें आज आपको क्लियर हो जाएंगी। अगर आप ये उपयोग करते हो अपने घर में तो दोस्तों आपके घर में सीलन कम से कम 5 साल तक तो आपको कोई दिक्कत नहीं देने वाली। फिर अगर आप अपना घर का पेंट चेंज करना चाहते हो फिर कुछ टाइम के बाद 5-6 साल के बाद, तो आप उस टाइम पे फिर से एक बार ट्रीटमेंट कर दो। तो दोस्तों कभी आपका सीलन से कोई आपके घर में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आपका कभी पेंट नहीं खराब होगा, आपका प्लास्टर नहीं खराब होगा और ना ही कोई स्मेल आएगी। चलो दोस्तों मैं सीधा आपको कॉपी पेन के ऊपर लेके आ जाता हूँ।
दोस्तों जैसे कि हम कॉपी पेन पे आ चुके हैं, जैसे कि आप ये देख रहे हो एक दीवार, एक एग्जाम्पल के हिसाब से मैं आपको प्रैक्टिकली तो नहीं अभी दिखा रहा, लेकिन आपको थ्योरेटिकली आपको दिखा के समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दोस्तों जैसे कि मान लीजिए कि आपकी ये दीवार है, अब इसमें आपकी Dampness है, मतलब कि इसमें आपकी सीलन है, तो आप उसको कैसे ठीक करेंगे और किस केमिकल के साथ। सबसे पहले तो दोस्तों मैं केमिकल का नाम यहाँ पे बताना चाहूँगा। केमिकल का नाम है डॉक्टर फिक्सिट श्योर सील और दोस्तों कोड है इसका 610। जैसे कि दोस्तों देख रहे हैं ये नाम है डॉक्टर फिक्सिट श्योर सील और कोड है इसका 610। ये आपको याद रखना है, यही केमिकल है जो कि आपके Dampness में काम आने वाली है, जो कि आपके सीलन में काम आने वाली है। अब इसको ठीक कैसे करना है, इसको ठीक करने के उपाय दोस्तों, सबसे पहला उपाय है दोस्तों इसका यह आता है कि आप एक लोहे का ब्रश, जो कि आपको आपका इस तरह का होता है, आपको हो सकता है स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहा हो, आपको कुछ इस तरह का एक स्टील ब्रश कहेंगे आप किसी भी हार्डवेयर शॉप में, तो वो आपको स्टील ब्रश दे देगा, जो कि आपका 20 से 25 रुपए का मैक्सिमम टू मैक्सिमम कॉस्ट आता है उसका। तो दोस्तों इसका मैक्सिमम टू मैक्सिमम 25 रुपये। और दोस्तों ये डॉक्टर फिक्सिट श्योर सील, इसका क्या कॉस्ट आता है दोस्तों, इसका कॉस्ट जो है आपका आ जाता है 5 लीटर के डब्बे का, मतलब कि 5 kg के डब्बे का आपका 1400 के आसपास आता है, 1440 के आसपास आता है। दोस्तों ये इसका कॉस्ट पड़ता है। और ये आपका 5 लीटर में भी मिल जाता है, प्लस आपका 1 लीटर में भी, मतलब 1 kg में भी मिल जाता है, प्लस आपका 20 kg में भी मिल जाता है। ये आपका 20 kg में भी मिल जाता है। दोस्तों अब ये 3 पैक हैं इसके, आपको जिस हिसाब से जितना यूज़ हो आप उस हिसाब से ले सकते हैं। मैंने आपको यहाँ ऑलमोस्ट आपको 5 kg का बताया है। अब यहाँ हम बात कर लेते हैं कि मान लीजिए कि आपको आपके दीवार में सीलन है, इसको करना क्या है, ठीक है, लगाना कैसे है। इसको लगाने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको इस दीवार को साफ करना पड़ेगा, बहुत अच्छे तरीके से साफ करना पड़ेगा। स्टील ब्रश लीजिए, जितनी दूर आपका ये सीलन है उतनी दूर से ढंग से आपको उसको साफ करिए। चाहे आपका प्लास्टर झड़ रहा हो तो प्लास्टर को भी ढंग से इसको घिस करके साफ कीजिए, उस पॉइंट तक साफ कीजिए जिस पॉइंट तक आपका झड़ना रुकना जाए, साफ कीजिए। प्लस अगर आपकी दीवार में कहीं पे क्रैक्स आ गए हैं, कहीं पे क्रैक्स आ गए हैं तो उस क्रैक्स को आप भर लीजिए। चाहे तो आप प्लास्टर से भी, प्लास्टर के मसाले से भी भर सकते हैं, चाहे आप पुट्टी से भी भर सकते हैं, जिससे आपके पास हो तो आप भर लीजिए। अब आपको कर सब आखिरी फाइनल स्टेप करना, और उसको लगाना बहुत ज़्यादा आसान है, इसलिए दोस्तों मैं ये आया लेकर के आया हूँ आपको बताने के लिए। इसको लगाने के लिए आपको करना क्या है, अब आपको डब्बा लेकर के आना है डॉक्टर फिक्सिट का श्योर सील का। प्लस दोस्तों इसमें आपको कुछ भी मिक्स नहीं करना। काफ़ी बार लोग आप इसमें कहीं आप ला करके पानी मिक्स कर लो, कुछ भी मिक्स नहीं करना इसमें, कोई भी केमिकल या कोई भी पानी मिक्स नहीं करना। ऑलरेडी ये मिक्स होके आता है। आपको डिब्बा खोलना है, डिब्बा खोल करके इसमें आपको 2 कोट लगाने हैं, 2 कोट। और दो कोट आपको कैसे लगाना है, अब जैसे आपने इसको दीवार को साफ कर दिया, अब साफ करने के बाद उसको एक बार पानी से भी एक बार धो लीजिए। पानी से धोने के बाद इसको थोड़ा सा सूखने दीजिए। सूखने के बाद आप इस पर पहला कोट कर दीजिए। मान लीजिए पहला कोट आपने इसको ऐसे ऐसे किया, अब ये नहीं कि आप पहला कोट कर रहे हैं एक बार ऐसे, एक बार ऐसे, एक बार ऐसे, एक बार ऐसे, तो ऐसा नहीं करना है आपको। पहले एक बार अगर आपने पहला कोट किया तो पहला कोट आप ऐसे हॉरिजॉन्टली कर लीजिए। कर लिया, अब 4 घंटे का गैप दे दीजिए, इसको सूखने दीजिए। सूखने के बाद आपको दूसरा कोट करना है, ऐसे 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 ऐसे, 2 कोट कर दिया। 2 कोट करने के बाद अब आपको क्या करना है, इसको 2 दिन तक छोड़ देना है दीवार को, 2 दिन तक कम से कम इसको सूखने के लिए छोड़ देना है। जब आपकी दीवार सूख जाए, अच्छी तरीके से सूख जाए, सूख जाने के बाद आपको क्या करना है, नॉर्मली आप जो भी प्लास्टर करवाना है, आपको पेंट करवाना है, वो इसके ऊपर से करवा दीजिए, चाहे आप पुट्टी लगा दीजिए, फिर इसके ऊपर से पेंट कर दीजिए, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी सीलन की। कम से कम कंपनी इसमें 5 साल की वारंटी देती है, और 5 साल की वारंटी देती है। लेकिन दोस्तों मैंने इसको कम से कम साल भर ऑब्जर्व किया है, कोई इसमें सीलन नहीं आया है। और कभी कभी आप अगर 15 साल तक भी चल जाता है, लेकिन अगर आप नॉर्मली कंपनी की वारंटी इतना तो आप लेकर ही चलिए। अब दोस्तों सीलन नहीं आएगा इसमें जल्दी। प्लस आपको किस क्वांटिटी में यूज़ करना है इसको, अब दोस्तों किस क्वांटिटी में यूज़ करना ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि दोस्तों अब ले तो आए हम 5 लीटर का डब्बा ले आए, 20 लीटर का डब्बा ले आए, लेकिन यूज़ कैसे करें। यूज़ करने के लिए सबसे पहले कुछ नहीं करना आपको, डब्बा चाहे 1 लीटर का लाएं चाहे तो 5 लीटर का लाएं, आपकी जगह के हिसाब से आप देख लीजिए आपको कितनी जगह में लगाना है। उसके बाद इसको लगाना शुरू कर दीजिए। लगाएंगे कैसे, 1 kg जो आपका केमिकल है डॉक्टर फिक्सिट का, वो आपका 4 to 5 square metre लगेगा। मतलब कि 1 kg chemical जो है आपका 4 to 5 square metre लगेगा। अब ये इतना आप 1 kg में यूज़ कर सकते हैं। और इसमें एक कोट की बात नहीं कर रहा हूँ, दोनों कोट आपका 1 kg में लग जाएगा 4 to 5 square metre में। ये इसका देखने वाली बात है दोस्तों। यही था कुछ वीडियो में। कैसी लगी वीडियो आपको, नॉलेजफुल लगी, आपके घर के लिए सही रही नहीं रही, ये मुझे ज़रूर बताएं दोस्तों। और अगर आपके नॉलेज में कुछ बात हो, अगर आपने कुछ ऐसा जुगाड़ किया हो सीलन से बचने का अपने घर में, तो मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों हमारे चैनल पे नए हैं तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। ऐसे ही बहुत सारी नॉलेजफुल वीडियोस हमारे चैनल पे आती रहती हैं जो कि आपको मिलती रहेंगी one by one, one by one continue. चलो दोस्तों आज की वीडियो समाप्त करते हैं और मिलते हैं अगली और ज़्यादा नॉलेजफुल वीडियो में।